तो ये है वो साइकिल गाइस जो कि लास्ट टाइम मैंने जब अपना फिफ्थ सीक्रेट डोर ओपन किया था उसके अंदर से निकली थी। एक्चुअली मैं उसके अंदर दो साइकिल्स थी जिसमें से एक को निकाल के फिलहाल मैं अभी टेस्टिंग कर रहा हूँ। और भाई साहब इन साइकिल्स की जो रफ्तार है वो बहुत तगड़ी है यार। और साथ में ये बनी हॉप्स तो देखो मेरे, ये लेट्स गो। एक सेकंड एक सेकंड, बढ़िया से नहीं हुआ, फिर से देखो, फिर से। Okay bunny hop once again, एक और बनी हॉप, बहुत ही बढ़िया तरीके से। और व्हील ही नहीं हो पा रहा, ये थोड़ी एक प्रॉब्लम वाली बात दिखी। बाकी स्टॉप ही स्टॉप ही हो जाता है कभी कभी जब मैं फुल स्पीड में जाता हूँ। ये देखो, ओके ओके आराम से यार, कई बार गिर चुका हूँ मैं जब से ये स्टंट करने की ट्राई कर रहा हूँ। फिलहाल अभी तक एक ही स्टंट बढ़िया तरीके से सीख पाया हूँ मैं, और वो है बनी हॉप। वो भी लगता है बढ़िया तरीके से नहीं आया। रुक जाओ, इस गाड़ी के ऊपर से निकलते हैं। हेलो मैडम, अब यार रुक जाओ, अरे रुक जाओ मैडम, बनी हॉप करना है आपकी गाड़ी के ऊपर से। Okay let me do this guys, let me do this bunny hop, come on. नहीं हो रहा भाई, नहीं हो रहा, मैं कुछ नहीं सीखा इस साइकिल पे। फिलहाल साइकिल ठीक ठाक है, मेरे को ये अभी तक नहीं पता चला कि ये गोल्ड की साइकिल है या फिर नहीं। लगता तो नहीं है गोल्ड की होगी, या फिर हो भी सकता है भाई, क्या ही पता। अबे एक सेकेंड, टैंक कहाँ गया भाई मेरा? अरे टैंक चोरी हो गया भाई। अरे हाँ टैंक चोरी हो गया गाइज, जो लास्ट टाइम लेकर आया था मैं। यहाँ वाले डोर को ओपन करने के लिए जो मैं टैंक लेकर आया था वो चोरी हो चुका है। फिलहाल उस टैंक से कुछ फायदा भी नहीं हुआ था, ये डोर ओपन भी नहीं हुआ था। खैर जो भी हो, फटाफट से अंदर चलते हैं और इस साइकिल को रख के आते हैं। ओके ओके ओके, आराम से आराम से, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया। और यहाँ पे आ गया हूँ मैं। ओह नो, अबे वो दरवाज़ा कहाँ गया? ले भाई पता नहीं दरवाज़ा कहाँ ही घेर दिया मैंने। कोई बात नहीं, अभी फिलहाल साइकिल को यहीं पर पार्क कर देते हैं यार बढ़िया तरीके से। ओके यार, छोटी सी जगह में साइकिल बाइक कुछ भी चलाना कितना मुश्किल होता है। तो ये देखो गाइज, ये निकला था भाई जब लास्ट टाइम मैंने अपने गैराज वाले सीक्रेट डोर को ओपन किया। तुम लोग देखो भाई कितना अजीबो गरीब है ये सब कुछ, बिल्कुल ही अनयूजुअल सा है। और बट एक चीज़ बढ़िया है पूरे के पूरे इस सीक्रेट डोर के अंदर कि इसके अंदर मुझे इतना सारा गोल्ड मिला है जिसकी कीमत बहुत ज़्यादा होगी। यस, बहुत ही ज़्यादा कीमत होगी। और यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा आरामदायक मुलायम सा बेड भी है, तो यहाँ पर नींद भी बढ़िया आने वाली है। खैर ये सब छोड़ो, आज मेरा प्लान सुनो गाइज। आज मैंने बहुत ही तगड़ा प्लान बनाया है। सबसे पहले तो इस वाले सीक्रेट डोर से बाहर निकलते हैं। Let's go. Okay बाहर आ चुका हूँ मैं। Now let's talk about the plan. तो देखो गाइज, अभी तक मैंने कुल मिला के लगभग पांच डोर के करीब सीक्रेट डोर्स ओपन कर दिए हैं। तुम लोगों को एक बार मैं काउंट करवा देता हूँ। सबसे पहले सीक्रेट डोर ओपन किया था हम लोगों ने ये वाला, जो कि हमारा था फर्स्ट सीक्रेट डोर। उसके बाद जो सेकंड डोर मैंने ओपन किया था वो था हमारे गैराज के पीछे वाला डोर, ठीक है, ये वाला। उसके बाद जो थर्ड डोर मैंने ओपन किया, जो कि ओपन किया था मैंने यहाँ पर देख सकते हो ये वाला अपना सीक्रेट डोर। उसके बाद जो मैंने डोर ओपन किया था वो था अपना फोर्थ डोर, वो था ये वाला डोर। और उसके बाद फिफ्थ डोर जो कि था अभी, जिसमें अभी मैं बाइसिकल रख के आया हूँ, अपना गैराज के अंदर वाला डोर। तो इस वक्त लगभग लगभग मैंने पांच डोर्स ओपन कर लिए हैं और मेरे घर के अंदर भाई काफ़ी सारे डोर्स थे। धीरे धीरे करके मैं एक एक करके सारे डोर्स को ओपन कर रहा हूँ। पांच ओपन कर लिए हैं, राज बारी है सिक्स्थ डोर की। देखना यह है कि सिक्स्थ डोर के अंदर क्या निकलता है, कैसा निकलता है और कैसा होता है मामला उसके अंदर का। फिलहाल सेलेक्ट करते हैं भाई कौन सा सिक्स्थ डोर ओपन करें। मैंने सेलेक्ट कर लिया है गाइस। देखो भाई यहाँ से जस्ट सामने की तरफ अगर तुम लोग ध्यान दोगे तो वो डस्टबिन्स रखे पड़े हैं। इसके जस्ट पीछे ये वाला जो डोर है ये मैंने आज से पहले कभी भी ओपन नहीं किया है, तो आज मैं फर्स्ट टाइम ओपन करने वाला हूँ और देखने वाला हूँ आखिरकार इस दरवाजे के पीछे क्या है। फिलहाल इस डोर को भी ओपन कर लिया हम लोगों ने ऑलरेडी, बचता है ये वाला डोर। तो चलो ज़रा इसको भी ओपन करके आज देख लिया जाए कि क्या राज छुपे हुए हैं इस डोर के अंदर। वैसे मैं सच बताऊं कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी भाई, मेरा काम ऐसा है मैं गाड़ी वाड़ी चुराता रहता हूँ या फिर तगड़े तगड़े मिशंस करता रहता हूँ, तो इन सब में ज़रूरत पड़ती ही नहीं है घर के अंदर इतना जाने की। मैं यहाँ पर रहता हूँ, ज़रूरत पड़ी बाहर निकलो यहाँ से डायरेक्टली। बल्कि वो वाला जो गेट है वहाँ का तो मैं कभी यूज़ भी नहीं करता, यहीं से हमेशा अंदर बाहर जाता रहता हूँ मैं। ये ये वाले घर के इस दरवाजे का तो इस्तेमाल भी नहीं करता मैं, इस, ये तो बस ऐसे ही है, दरवाज़ा पड़ा हुआ है बस साइड में, हमेशा मैं इधर से ही आता जाता रहता हूँ। और इसी वजह से गाइस कभी मेरे को टाइम ही नहीं मिला स्पेसिफिकली ये देखने का कि हर डोर के पीछे आखिरकार है क्या। बट यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो हमारी सीरीज के अंदर हम लोग सारे डोर्स को ओपन करके चेक कर रहे हैं कि किस डोर के पीछे क्या है। और आज इसी सीरीज में बारी है सिक्स्थ डोर को ओपन करने की। तो चलो शुरुआत करते हैं। तो ये है डोर, देखना ये है क्या निकलता है इसके पीछे। उम्मीद तो भाई ज़्यादा कुछ है नहीं, सारे दरवाज़ों के पीछे से कुछ ना कुछ खजाना सा ही निकला है। किसी के अंदर गोल्ड, किसी के अंदर पैसा, और किसी के अंदर गोल्ड और गाड़ी, किसी के अंदर साइकिल, किसी के अंदर बाइक, तो यही सब चीज़ें मिली हैं। बाकी देखते हैं आज के इस सिक्स्थ डोर के अंदर क्या मिलता है। तो सबसे पहले तो गाइज वेपन्स का यूज़ कर नहीं सकता मैं, तुम लोगों को तो पता ही है भाई GTA 5 के अंदर ऐसा सीन है कि मैं घर के अंदर वेपन्स ला ही नहीं सकता। हाँ एक तरीका है जिससे मैं वेपन्स ला सकता हूँ, वो है अपने ऊपर 5 स्टार की पुलिस लगवा के, बट मैं उस तरीके का यूज़ नहीं करने वाला क्योंकि मेरे को पता है भाई ये दरवाज़ा वेपन्स वगैरह से मैं कितनी भी कोशिश कर लूँ ओपन होने वाला है नहीं। बट स्टिल ट्राई तो करना बनता ही है, इसलिए ट्राई तो ज़रूर करूंगा। बट एक बार देखो भाई तुम लोग, ये वेपन है, मान लो मैं घर के बाहर हूँ, मान लो कि मैं घर के बाहर ही हूँ। अब इस वेपन को मैं अंदर ले जाने की कोशिश अगर करता हूँ तो अंदर जाते ही ये वेपन गायब हो जाता है। तो ऐसा सीन है गाइज, GTA 5 का वर्ल्ड कुछ इसी तरीके से काम करता है भाई कि हम लोग घर के अंदर वेपन्स नहीं ले जा सकते। अब पुलिस को अपने पीछे लगवा के आऊँगा मैं, तब वेपन्स का यूज़ करूँगा, बट उससे पहले हैमर का यूज़ करते हैं। Let's see hammer कुछ काम का है या नहीं है।
हैमर का तो सीन ही समझ में नहीं आ रहा भाई, इससे कुछ फर्क भी पड़ा है आज तक किसी दरवाजे पे या फिर नहीं? लिटरली मैं कितने भी हैमर चला लूं एक स्क्रैच नहीं आता है दरवाजे पे। अब इतने हैमर मैं किसी गाड़ी पे बजा दूं बुलेट प्रूफ कार पे तो गाड़ी टूट के चकनाचूर हो जाए, लेकिन यहाँ पर देखो भाई एक स्क्रैच नहीं आया, एक स्क्रैच जहां पर हैमर बरसा रहा हूं मैं, एक लिटरली में चिंगारी विंगारी कुछ भी नहीं निकल रही है भाई। छोड़ो हैमर वेस्ट है गाइज, मैं गैस कटर लेकर आता हूँ। Gas cutter, let's go back with the ultimate gas cutter. और यहाँ पर as you can see ultimate gas cutter से भी कुछ खास फर्क पड़ता हुआ नजर तो नहीं आ रहा है भाई। ये देखो यहाँ पर मैंने टाइट किया और ये दरवाजे को काटने की जोरदार कोशिश और कुछ भी फर्क नहीं, एक एक डॉट भी नहीं आ रहा भाई। गैस कटर से कुछ जलना तो चाहिए दरवाजे के अंदर। पता नहीं भाई जिससे मैंने ये घर खरीदा उसने किस मटेरियल से ये दरवाजे बनाया भाई, खुलते ही नहीं है। चलो गैस कटर भी वेस्ट आएगा, इस ड्रिल मशीन लेकर आते हैं और मुझे पता है, मुझे पता है उससे भी कुछ भी नहीं होने वाला। ओके ओके बारी है ड्रिल मशीन की। Let's go, let's do this, come on. कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है, कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है, वेस्ट, ये मेहनत भी वेस्ट होने वाली है मेरी पक्का। अबे एक निशान तो पड़ जाए यार, है ड्रिल मशीन का एक निशान तो पड़ना ही चाहिए यार दरवाजे के ऊपर। बिंदास ड्रिलिंग कर रहा हूं मैं भाई, एक एक स्क्रैच नहीं आ रहा है दरवाजे पे। अरे एक स्क्रैच, फिर ये सब निकल क्या रहा है, धूल मिट्टी है। अरे यार क्या करूं मैं, छोड़ो वेस्ट है ये भी। तो जैसा कि तुम लोगों ने देखा यार, मैंने बहुत सारे तरीके इस्तेमाल किए और ये तरीका कभी भी किसी भी दरवाजे पे आज तक काम नहीं आया। मैं फिर भी यूज़ करता हूँ इन तरीकों का कि क्या पता, क्या पता कभी ज़िंदगी में ये तरीके काम आ जाए, बट नहीं, ये तरीके मेरे कभी भी काम नहीं आते हैं। अब एक और तरीके का यूज़ करूँगा गाइज मैं, और वो तरीका है मशीन गन। आ, मुझे एक ट्रिक पता चली है जिससे इस GTA 5 के अंदर मैं मशीन गन घर के अंदर लेके जा सकता हूँ और उस मशीन गन को मैं चला के देखूंगा गाइज, देखते हैं वो मशीन गन वर्क करती है कि नहीं। क्योंकि एज you know guys, मैं कोई सा भी वेपन घर के अंदर ऑब्वियसली नहीं लेके जा सकता, ये GTA 5 के रूल्स के खिलाफ है। तुम लोगों को कई बार ऑलरेडी दिखा चुका हूँ मैं। ये देखो शॉटगन बाहर है, घर के अंदर अगर मैं ले जाने की कोशिश करूँ शॉटगन गायब हो जाती है, तो ऐसा सीन है। बट मेरे को एक ट्रिक पता चली है जिससे मैं मशीन गन ले जा सकता हूँ। तो मैं जा रहा हूँ अभी फटाफट से वेपन्स की शॉप पे और ख़रीद के लाता हूँ एक मशीन गन। देखते हैं ये ट्रिक वर्क करती है कि नहीं। भाई मेरे को पक्का पता नहीं है कि हो सकता है ट्रिक वर्क भी कर जाए, हो सकता है ट्रिक वर्क ना भी करे, बट ट्राई करने में क्या दिक्कत है। चलते हैं फटाफट, लेकर आते हैं एक machine gun. Okay let's go, come on my car, let's do this. क्या मौसम हो रखा है यार, बारिश बारिश होगी क्या? लग तो रहा है बारिश जैसा फुल मौसम हो रखा है। वैसे गाइस क्या तुम लोगों ने मेरी इस कार का कभी इंटीरियर देखा है भाई? कितना बढ़िया इंटीरियर, एक बार तुम लोग देखो तो।
वेट, इंटीरियर में इतने बटन्स देख के मुझे एक चीज़ याद आई गाइस कि पिछले कुछ टाइम से जब भी मैं अपने सीक्रेट डोर ओपन कर रहा हूँ, उनको ओपन करने का तरीका बिल्कुल ही अलग है। किसी में लैपटॉप के अंदर से कोई गेम सॉल्व करनी होती है, कोई पजल सॉल्व करनी होती है, या फिर कुछ तो दिमाग लगाना पड़ता है, उसके बाद ही वो डोर ओपन होता है। तो मैं क्या सोच रहा हूँ कि इसमें भी ऐसे ही कुछ सीन तो नहीं है। रुको रुको, मैं मशीन गन खरीदने से पहले ज़रा चेक करके आता हूँ अपने घर में, पता चला इसमें भी कुछ ऐसा सिस्टम हुआ है यार, है कुछ पेपर वेपर पड़ा हो कि भाई, क्योंकि लास्ट टाइम में जब मैंने ये दरवाज़ा ओपन किया था अपने गैराज वाला, इसके पास एक पेपर पड़ा हुआ था कि भाई लैपटॉप के थ्रू तुम लोग सॉल्व करो, स्कोर करो, ऐसा कुछ फिफ्टी लेवल, और उसके बाद तुम ओपन कर सकते हो इस डोर को। तो मैं ज़रा देख लूँ, पता चला उस दरवाजे के पास भी कुछ यूनिक सी चीज़ हो। लेट्स गो लेट्स गो. जैसे इस वाले डोर के पास वो देखो ऊपर की तरफ वो एक पजल थी जिसको मैंने सॉल्व किया था और उसके बाद ये डोर ओपन हुआ था। ऐसा ही हो सकता है मे बी इस दरवाजे के साथ हो, लेकिन कोई पजल तो नज़र नहीं आ रही है भाई। हेलो हेलो हेलो, ये तो लाइट है, पजल थोड़ी ना है। इधर बेंच के नीचे ज़रा देखिए, वो तो एक स्विच बोर्ड है बेंच के बगल में। बेंच के नीचे ज़रा देखने की कोशिश करते हैं, आ, नहीं है। बेंच के नीचे भी झांक लिया भाई, कहीं भी नहीं है, नहीं है इधर कुछ नहीं है। लगता है ये दरवाज़ा पावर से ही ओपन होगा, ना कि डिजिटल तरीके से। चलते हैं फिर लेकर आते हैं मशीन गन, ट्रिक का यूज़ करते हैं, देख लेते हैं मशीन गन वर्क करती है कि नहीं मेरे घर के अंदर। भाई वैसे ये डिजिटल वाली चीज़ के बारे में मेरे को याद आ गया अपनी इस गाड़ी से। इस गाड़ी में देखो कितने सारे बटन्स है, कितने सारे डिफरेंट डिफरेंट मीटर्स है, क्या ही अजीबो गरीब सी गाड़ी है यार ये। तो इसी की चीज़ें देख के मुझे याद आया कि भाई कुछ टाइम से मैं जितने भी दरवाजे ओपन कर रहा हूँ सबको ओपन करने का तरीका जो है डिजिटल है। तो मैं भी इस दरवाजे को भी ओपन करने का तरीका डिजिटल होगा, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। फटाफट से लेकर निकलते हैं गाइस इस गाड़ी को वेपन शॉप पे, और मैं फटाफट से मशीन गन लेकर आता हूँ। कम ऑन यार, एक और दरवाज़ा ओपन कर लूँ, फिर उसके बाद मज़े आ जाएंगे। फिर ऑलमोस्ट सारे दरवाजे ओपन कर लूँगा मैं, उसके बाद शायद एक दो और रह जाएंगे। एक शायद बाथरूम वाला हो जाएगा, एक एक आध और होंगे दरवाजे, उन्हें भी ओपन करने की ज़रूर कोशिश करेंगे। फिलहाल वेपन स्टोर के पास मैं पहुँचने वाला हूँ, इधर ही कहीं तो है वेपन स्टोर। ओ मेरी गाड़ी आराम से, अरे वेपन स्टोर वो रहा। हेलो वेपन वाले भाई साहब, मैं नहीं ले रहा इसके पास से वेपन भाई। ये मैंने नोटिस किया है लॉस सैंटोस के अंदर एक ही वेपन स्टोर से अगर तुम लोग बार बार वेपन्स लेते रहो ना भाई, वो पुलिस कंप्लेंट कर देता है बंदा, पुलिस वालों के अलग ही पंगे हो जाते हैं, लफड़े हो जाते हैं। इसलिए मैं एक ही दुकान से तो दोबारा नहीं लूँगा वेपन्स। मैं चला किसी दूसरी शॉप की तरफ। मैं काम करता हूँ, ये ये जो गली है भाई, गली नहीं है मतलब ये जो सड़क है सीधे जाती है, उधर की तरफ भी एक वेपन स्टोर है, वहाँ से हम लोग वेपन्स खरीदेंगे, लेकिन वो काफ़ी दूर पड़ेगा यार। कोई बात नहीं, वहीं चलते हैं, मेरी गाड़ी भी तो फास्ट है, जल्दी पहुंच जाएंगे। Let's go.
ओके पहुँचने वाले हैं गाइस हम लोग उस वेपन स्टोर की तरफ। यहाँ से हमें लेफ्ट साइड में थोड़ा रॉन्ग साइड ड्राइव करना पड़ेगा, बट कोई बात नहीं, चलता है। यहाँ से इधर की साइड वेपन स्टोर है, नहीं यहाँ पे नहीं है, आ गया थोड़ा। अब कहाँ चला गया यार वेपन स्टोर, यहीं तो हुआ करता था पहले, यहाँ पे है। शूटिंग रेंज एंड स्टोर लिखा तो है यार। हाँ ये तो रहा भाई weapon store. I am sorry भाई साहब। चलो गाइज वेपन स्टोर मिल गया, यहाँ पर शूटिंग रेंज भी है। अरे वाह, फिर तो थोड़ी प्रैक्टिस भी हो जाएगी शूटिंग की। चलो यार थोड़ी प्रैक्टिस भी कर लेते हैं, तबाही मचा देनी है मुझे, सीरियस तबाही। ओ ये लोग ट्यूशन भी देते हैं शूटिंग के बारे में, अरे वाह भाई सही है यार ये तो। कोई बात नहीं, मैं इधर चला गाइज शूटिंग रेंज के अंदर थोड़ी सी प्रैक्टिस करने, और फिर उसके बाद अपने दरवाजे को ओपन करके ही रहूंगा मैं। वेपन्स दो भाई मुझे, वेपन्स वेपन्स दो। लौटने क्या कर रहा है, तेरे बस की नहीं है, निशाने बेकार है तेरे, हट जा साइड हट जा, मेरे को करने दे ये सब, तेरे बस की ना है। ओके मेरा टारगेट आ चुका है। ओके मैंने इनसे मशीन गन मांगी बट इन्होंने मुझे राइफल ही दे दी गाइस, कोई बात नहीं। ओके हंड्रेड पॉइंट्स, पीले वाले पे अगर मैं शूट करता हूँ तो हंड्रेड पॉइंट्स, रेड वाले पे फिफ्टी पॉइंट्स और ब्लू वाले पे I have no idea कितने मिलेंगे, पच्चीस पॉइंट। ओके और no reload, come on fast fast यार, टाइम वेस्ट नहीं, हंड्रेड चाहिए मुझे, हंड्रेड हर पॉइंट पे, हर शूट पे हंड्रेड चाहिए, कम ऑन। ओके अरे यार जल्दी रीलोड। ओके हंड्रेड पॉइंट्स, ओ तीन तीन आ गए, जल्दी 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 जल्दी, कम ऑन यार, क्या कर रहा हूं मैं, नहीं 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 नहीं, बहुत ही बढ़िया, पहला चैलेंज पास कर दिया मैंने। अबे दूसरा चैलेंज शुरू हो गया, बस मेरे को हो गया भाई, मेरे को अब बस मशीन गन दे दो। अरे मेरे को ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है चैलेंजेस में, प्लीज़ यार। अबे यार बस करो, मेरा हो गया, मेरा हो गया यार चैलेंजेस बस। ओके ओके मूविंग टारगेट्स पे गाइस अभी शूटिंग करनी है, समझ चुका हूँ मैं। मज़ा आ रहा है यार, लेकिन इसमें भी ये भी एक फन है यार, आना चाहिए जब लॉस सैंटोस में भाई कुछ भी काम ना हो अपने पास तो इधर के आके ही एकदम मस्त शूटिंग में प्रैक्टिस करनी चाहिए। ओके ओके अब ये सब इधर मूव करेंगे, कम ऑन। पीला वाला जो है वो बेटर स्कोर है। ओके ओके नाइस नाइस, बहुत ही बढ़िया। अरे यार रिलोड भी तो आता है इसमें। ओके कम ऑन, टाइम ख़त्म होने वाला है, टाइम ख़त्म होने वाला है, बस बस पाँच सेकंड रह गए, चार सेकंड, तीन सेकंड, दो सेकंड, एक सेकंड। ओके पास कर लिया मैंने ये चैलेंज भी, बस बस, बस मेरे को जान दो अब। अबे अब तीसरा चैलेंज कहाँ से आ गया, अरे जाने दो यार। अरे अब क्या मूविंग टारगेट्स और वो भी गायब होते रहेंगे। ओ नो, ये तो और ज़्यादा डिफिकल्ट है यार। अबे जल्दी करो भाई please. Hello, oh no, moving targets और वो भी गायब, दूर भी हो रहे हैं ये लोग। नहीं नहीं जल्दी जल्दी, कम ऑन, टाइम खत्म। अरे बस से हो गया यार, बस से करो अब, मैंने कर ली बहुत प्रैक्टिस, जाने दो मेरे को भाई। तीन लेवल के चैलेंज कंप्लीट करवा दिए इन लोगों ने मुझसे, हो गया बस मेरा हो गया भाई। तू मेरे को मशीन गन दे, कभी नहीं आना तेरे पास। कितने सारे चैलेंज कंप्लीट करवा लिया, बट मजा आया यार, ये भी तो मानना पड़ेगा तुम लोगों को, मशीन गन दे भाई। Everyone just look at this, 760 गोलियों वाली मशीन गन। अभी मज़ा आएगा ना भाई, अब मैं ट्रिक का यूज़ करूँगा और घर के अंदर जाके मशीन गन से तबाही मचाऊँगा। चलो भाई, चलो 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 चलो, फुल स्पीड जल्दी पहुंचते हैं घर। अभी बहुत टाइम वेस्ट हो चुका है मेरा ऑलरेडी वो मिशन वगैरह चैलेंजेस कंप्लीट करने में शूटिंग रेंज के अंदर। बट अभी फटाफट से घर पहुंचते हैं और आज के अपने सिक्स्थ डोर को ओपन करते हैं। ओके वेलकम बैक। आप फटाफट से देखोगा इस ट्रिक यूज़ करने के लिए मुझे क्या करना होगा। यहाँ से ये मैं लेकर गया मशीन गन, मैं इधर से एंट्री लेने की बजाय मैं ऊपर से एंट्री लूँगा। यस, दो दरवाजे अपने घर के अंदर जा रहे हैं, मैं दोनों में से किसी दरवाजे से नहीं जाऊंगा, मैं जाऊंगा ऊपर वाले दरवाजे से। यहाँ से आ गया यहाँ पर, और यहाँ से अगर मैं शायद अंदर जाऊंगा तो ये ट्रिक काम कर जानी नहीं चाहिए। अबे यार काम नहीं कर रही भाई मेरी ट्रिक। एक सेकेंड, गोलियां अगर चलाते हुए जाऊंगा तो मैं ओके नहीं काम कर रही भाई मेरी ये ट्रिक क्यों नहीं काम कर रही है? अरे प्लीज काम कर जाए यार मेरी ट्रिक, प्लीज काम कर जाए प्लीज। तो गाइस क्या सोचा था तुम लोगों ने भाई मेरी ट्रिक वर्क नहीं करेगी? इधर देखो मशीन गन है भाई, मशीन गन घर के अंदर मौजूद हूं मैं। अभी फायरिंग जरा शुरू करते हैं एकदम स्टाइल से। Let's do this. Just look at this भाई, कितनी सारी गोलियां यहाँ मशीन गन से गिर रही है, मतलब गोलियां नहीं शेल्स। और यहाँ पर तबाही मचा दी है मैंने सामने वाले दरवाजे के लॉक पे। भाई आज तो दरवाज़ा ओपन करके रहूंगा यार मैं, तुम लोगों को लगता क्या है मैं छोड़ दूंगा दरवाजे को? बिल्कुल भी नहीं। सिक्स्थ डोर है आज का अपना ये, और लॉक पे जितनी गोलियां बरसा रहा हूँ कुछ ही देर में आएगा ये लॉक ओपन हो तो जाना चाहिए। मेरी मशीन गन के अंदर बहुत ही ताकत है। शेल्स देखो तुम लोग कितनी सारी शेल्स यहाँ पर निकल रही है भाई। और जो भी है लगा पड़ा हूँ मैं मशीन गन से, ओपन तो करके रहूंगा इस दरवाजे को प्लीज। मशीन गन गोलियां भी खत्म होने वाली है इसकी थोड़ी देर में। अरे ओपन हो जाए यार, इज्जत का सवाल है, इतनी मुश्किलों से मैं ये मशीन गन लेकर आया हूँ। अरे कुछ फर्क भी पड़ रहा है इस पे? अरे कुछ फर्क भी नहीं पड़ रहा है यार वो तो। हेलो, अरे कुछ तो फर्क पड़ जाए यार, पड़ जा फर्क। I am really very sorry guys, धुआं उड़ा दिया भाई मैंने इधर, धूल सी उड़ा दी है, लेकिन फिर भी ये दरवाजे को कोई फर्क ही नहीं पड़ा। पता नहीं कैसे ओपन होगा ये दरवाज़ा, कैसे कैसे ओपन करूँ इस दरवाजे को। ये ये कहाँ का एरिया है? रुको मैं पीछे से अटैक करूँ इसके, तब मे भी ओपन हो जाए ये। आ, इधर का इलाका लग रहा है, पता नहीं कैसे ओपन होगा ये। मैंने तो मशीन गन से भी ट्राई कर लिया यार, मशीन गन की सारी गोलियां भी ख़त्म हो गई, एक भी एक भी गोली नहीं बची है इस मशीन गन के अंदर, कुछ भी नहीं। चलाने की कोशिश कर रहा हूँ, चल ही नहीं रही, गोली ही ख़त्म हो गई है, फिर भी फिर भी वो दरवाज़ा ओपन नहीं हुआ। आप समझ भी नहीं आ रहा है मैं करूँ तो करूँ क्या। टैंक अंदर आने वाला है नहीं, वैसे भी ये टैंक ख़राब ही हो गया है। लास्ट टाइम जो टैंक लेकर आया था वो चोरी हो गया और मैं दोबारा अब टैंक लेने के लिए जाना नहीं चाह रहा। क्या किया जाए, किस तरीके से ओपन किया जाए इस दरवाजे को? हेलो, किसी के पास कोई आइडिया है क्या? कैसे कैसे आखिर ओपन होगा ये स्टूपिड सा दरवाजा?
स्टिकी बॉम्ब्स, अरे लेकिन स्टिकी बॉम्ब्स नहीं आएंगे ना भाई। मेरे पास जो ट्रिक थी गाइस उससे मैं सिर्फ मशीन गन ही अंदर ला सकता था और कोई वेपन्स नहीं। और मुझे नहीं लगता इससे इस पर कुछ फ़र्क पड़ेगा मशीन गन से। तो करूँ तो करूँ क्या मैं? हैमर का यूज़ कर लिया मैंने, गैस कटर का यूज़ कर लिया, ड्रिलिंग कर ली भाई, यहाँ पर मशीन गन का यूज़ कर लिया, दरवाजे को बहुत पीटने की कोशिश कर ली फिर भी नहीं खुल रहा है। और साथ ही साथ मैंने इधर भाई सोच रखा है टैंक तो ला नहीं सकता क्योंकि इतनी सी जगह मैं कहाँ से टैंक लगाऊं। अब लगता है स्टिकी बॉम्ब्स और वेपन्स का यूज़ करने के लिए पुलिस वालों के पास जाना ही पड़ेगा। पुलिस वालों को पीट पाट के अपने पीछे एक दो स्टार लगाऊंगा, पुलिस वाले मेरे पीछे भागते हुए आएंगे और मैं वेपन्स का यूज़ करूंगा और I know उससे भी ओपन नहीं होगा ये दरवाज़ा। तो आखिर ओपन होगा कैसे? ये दरवाज़ा सबसे अलग मिला यार मेरे को। अभी तक मैंने जितने भी दरवाजे ओपन किए हैं, या तो भाई देखो वो टैंक की तोप से खुल जाते थे, या फिर उसके अंदर कुछ तो पजल होती थी उसे सॉल्व करना पड़ता था, या तो कुछ तो होता था भाई जिसको सॉल्व करके वो दरवाजे सिंपली आराम से प्यार से ओपन हो जाते थे। पर ये दरवाजा ओपन होने का नाम ही नहीं ले रहा भाई। मैंने सब कुछ यूज करके देख लिया, टैंक काम नहीं कर रहा है, टैंक वैसे भी अंदर लेके जा नहीं सकता मैं। आ, क्या करूं, करूं तो करूं क्या मैं, कैसे कैसे ओपन होगा? हेलो भाई प्लीज ओपन हो जा, क्या करके मानेगा तू? बाइक वाइक ला के टक्कर वक्कर मारूं क्या यार? यही ट्रिक मैंने इस वाले दरवाजे पे भी ट्राई की थी, बट इस दरवाजे पे काम तो नहीं किया था इस ट्रिक ने। कोई बात नहीं, एक बार और ट्रिक का यूज करते हैं, देखते हैं मे बी इस टाइम काम कर जाए। होप कि काम कर जाए। तुम लोग एक काम करो भाई, जाकर वीडियो को लाइक करो। यस गाइस, अभी के अभी वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो यार, ताकि मेरी कोई सी तो ट्रिक वर्क कर जाए और दरवाजा प्लीज ओपन हो जाए। जाओ गाइस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। सबसे पहले तो मुझे एक गाड़ी चाहिए, सामने एक गाड़ी आ रही है, ऑडी है, दे भाई साहब ऑडी दो भाई साहब अपनी आप, टाइम वेस्ट नहीं मेरा। फटाफट से ऑडी मिल चुकी है। अब यहाँ से निकलते हैं और यहाँ से निकल के चलते हैं एक बाइक लाने के लिए। फटाफट से क्विकली एक बाइक लेकर आते हैं। बाइक मुझे पता है हाईवे वाले रास्ते पे मिल जाएगी किसी की, और उससे टक्कर मारेंगे। ऐसी बाइक जिसके अंदर बूस्टर वूस्टर हो, समझ रहे हो मेरे कहने का मतलब, बूस्टर हो जिस बाइक के अंदर, वो बाइक लेकर आएंगे और ट्राई करेंगे, देखते हैं। ओ मिल गई मिल गई, पीछे एक बाइक है, पीछे एक बाइक है, लौंडे बूस्टर। अब यार इतने में तो वो भाग जाएगा, कोई बात नहीं, एक और बाइक है, एक और बाइक है, इधर जा रहा है बंदा। ओ लौंडे बूस्टर है क्या तेरी बाइक में? बोल booster, hello booster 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 है? अरे हेलमेट वाले बोल दे, कुछ बोला ही नहीं यार वो गधा। कहाँ जाऊँ, रुको हाईवे पे से किसी की बाइक उठा के लाता हूँ। हाईवे वाले बंदे एक से एक बाइक चलाते रहते हैं। अरे हट जाओ भाई, सब रास्ते से हट जाओ। अब अब बाइक ही नहीं दिख रही भाई पूरे लॉस सैंटोस में कहीं भी। वो दिख गई। लौंडे बूस्टर है क्या? बूस्टर है भाई, पूछना ही बेकार है इनसे। रुको मैं इसकी बाइक ही छीन रहा हूँ, दे बे खुद टेस्ट कर लूंगा मैं तेरी बाइक में बूस्टर है या फिर नहीं है। ओ यस है, ओ ले भाई है इसकी बाइक में तो बूस्टर। और क्या चाहिए अब जीवन में। फटाफट से पहन लिया helmet. I am ready, let's go everyone. Booster का कमाल तुम लोग जानते नहीं हो भाई।
बूस्टर से अच्छी खासी बाइकें उड़ जाती है, ये देखो बूस्टर के यूज से मैंने बाइक उड़ा दी है। तो दरवाज़ा क्या चीज़ है, दरवाजे भी उड़ा ही दूंगा मैं, लेकिन ज़्यादा ही उड़ा दी बाइक। ओ नो ओ नो, गिरा मैं, गिरा मैं, पक्का गिरा मैं, गिर गया हूँ ऑलरेडी झाड़ियों में। रुको निकलता हूँ, तितलियाँ उड़ रही है। ओके लेट्स गो, बूस्टर वाली बाइक दिखा दे अपना कमाल। चलो इधर से लेकर चलते हैं। ओके ओके आराम से, बहुत ही बढ़िया, इधर से इधर चल, बहुत ही बढ़िया। लेट्स डू दिस. अबे दीवार में नहीं मारनी थी टक्कर भाई, बाइक। अबे एक सेकंड, पहले तो ये हटाओ यार, ये क्या है, ये ये क्यों है ये डस्टबिन? एक तो ये डस्टबिन भी तो नहीं हट रहा है। मेरा घर ही अजीबो गरीब है भाई। I am sorry guys but मेरा घर ही ऐसा है। पता वो डस्टबिन हटने का नाम नहीं ले रहा है यहाँ से, पता नहीं कितने सालों से डस्टबिन पड़ा हुआ है, यहीं जम गया है ये। व्हाट, दरवाजा क्या ओपन करूंगा मैं जब एक डस्टबिन नहीं हट रहा है। अरे रुको, इस बार दरवाजे पे टक्कर मारूंगा गाइस, पिछली बार दीवार पे टक्कर लग गई थी गलती से। लेट मी डू दिस. अरे डस्टबिन हटेगा सामने से तब मैं दरवाजे पे टक्कर मारूंगा ना भाई। रुको, पहले अब इस डस्टबिन को ही हटाते हैं, दरवाजा ओपन होगा भाई बाद में, पहले अब इस डस्टबिन को ही हटाना पड़ेगा। बाइक को रखो इधर, अब तो वो डस्टबिन गया। लेट्स गो गाइस। डस्टबिन तू हट बेटा, हट यहाँ से, जगह खाली कर, जगह खाली कर ये। अरे डस्टबिन भाई हट जा, क्या लेगा हटने का यार, ये इतने सालों से डस्टबिन यहीं पड़ा हुआ है इसलिए हट भी नहीं रहा ये। अबे एक सेकेंड, इसके पीछे कुछ पड़ा हुआ है भाई, क्या पड़ा है दिख नहीं रहा है। रुको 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 रुको, इसके पीछे कुछ तो है, कैसे दिखेगा? एक सेकेंड, यहाँ से लेट के देखना पड़ेगा। रुको रुको, अबे यार झांकने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, रुको भाई, क्या है इधर? कुछ तो है यार जो मेरी नजरों से बच रहा है। एक सेकंड गाइस, इधर झांकने की कोशिश कर रहा हूँ। अबे एक सेकंड, यहाँ पर एक टैबलेट पड़ा हुआ है भाई, तुम लोगों को भी दिखाता हूँ, रुक जाओ गाइस, ड्रोन से दिखाना पड़ेगा भाई, ऐसे नहीं दिखेगा। ये देखो गाइस, ये दिख रहा है कुछ कुछ black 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 black, शायद तुम लोगों को दिख रहा होगा। वो देखो सामने की तरफ एक टैबलेट पड़ा हुआ है, निकालते हैं जरा इसे बाहर। ये कब से यहाँ पे पड़ा हुआ है पता नहीं, निकालते हैं निकालते हैं फटाफट। ये चीज कब आई भाई वहां पे? फिलहाल मैंने इसको दीवार पे चिपका दिया है गाइस, और आई गेस इसके अंदर भी कोई पजल टाइप कोई चीज है, इसके लिए भी कोई पजल सॉल्व करनी पड़ेगी क्या? लग तो कुछ ऐसा ही रहा है। एक काम करते हैं गाइस, जरा देखते हैं क्या पजल है और जरा फटाफट से इसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, देखते हैं क्या सीन है। लेट्स गो, चलते हैं पजल सॉल्व करने के लिए। Let's go guys. स्कोर 500 मतलब अच्छा इस गेम के अंदर, ओके गाइस ये एक पजल गेम है जिसके अंदर हमें स्कोर करना है 500 और उसके बाद ये डोर ओपन हो जाएगा। इस गेम का नाम कुछ है हेक्सागन फॉल, कुछ ऐसा अजीबो गरीब सा नाम है, ठीक है देखते हैं। स्कोर 500, 500 स्कोर करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। Hexagon fall, let's start this guys. क्या करना है इसमें? Destroy the blocks to move your hexagon down. अच्छा हमें ब्लॉक्स डिस्ट्रॉय करने हैं, उससे ये जो हेक्सागन है ये नीचे आएगा। Try not to fall out of those tower और यू, यू विल लूज। अच्छा ये अगर गिरा तो गेम खत्म। And remember use the special squares carefully. Okay okay तो हमें स्पेशल स्क्वायर्स भी मिलेंगे, चलो ठीक है। ओके गाइस देखो मैं समझ गया इस गेम का मतलब। इस गेम के अंदर ये तुम लोगों को दिख रहा है ये येलो, इस गेम के अंदर जहां पर भी एक जैसे कलर्स होंगे अगर वहां पर हम लोग क्लिक करेंगे तो वो सारे कलर्स गायब हो जाएंगे। जैसे कि इस पहली लाइन में यहाँ पर तुम लोग देखो येलो येलो कलर्स है, यहाँ पर मैंने क्लिक किया तो येलो सारे कलर गायब हो गए। कुछ इसी तरीके से यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो भाई पिंक ही पिंक कलर है, इस पे अगर मैं क्लिक करता हूं तो ये देखो इस वाले लेवल के पिंक कलर गायब हो गए, मतलब एक एक मंजिल के एक फ्लोर के कलर्स गायब होंगे। जैसे यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा तो सिर्फ ऊपर यहाँ तक के ही गायब होंगे, कुछ इस तरीके से। फिर यहाँ क्लिक करूंगा तो मैं इस फ्लोर के गायब होंगे, यहाँ पर क्लिक करूंगा तो इस फ्लोर के। तो मुझे इसी तरीके से दिमाग लगाते हुए इस हेक्सागन को नीचे तक लेकर जाना है। और यहाँ पर स्कोर अपना आ रहा है, तुम लोग देख सकते हो स्कोर 35। तो यहीं पर मुझे 500 का स्कोर करना होगा एटलीस्ट। ठीक है समझ गया, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी ना है, संभाल लेंगे, कोई कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई यहाँ पर ये ग्रीन, ओके आराम से आराम से, बहुत ही बढ़िया। अगर ये हेक्सागन गिरा ना भाई मैं पक्का गिर जाऊंगा। ओके आराम से, बहुत ही बढ़िया, संभाल के नीचे आ रहे हैं हम लोग। यहाँ पर क्लिक करूंगा तो कुछ भी नहीं होगा, बहुत ही बढ़िया। अबे दो लेवल के अब गायब हो रहे हैं, ओ नो। ओके संभाल के, येलो गायब, ये गायब, ओ नो, अबे वो कहाँ लुढ़क गया। एक सौ पैंसठ का स्कोर रहा। ओके 500 का स्कोर करना है ना भाई। अच्छा वो रीसेट हो गया, ओके ठीक है समझ गया मैं। 500 का स्कोर करना है गाइस, हम लोग कर सकते हैं, कर सकते हैं भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आराम से, बिल्कुल आराम से, एकदम पेशेंस के साथ बढ़ते जाना है और स्कोर डेफिनेटली हो जाएगा। यहाँ से ये गायब, ये गायब, ये गायब, उसके बाद ये गायब, उसके बाद ये गायब, ये गायब। अब क्या करूँ मैं, ये ओ नो लुढ़क रहा है वो यहाँ पे, यहाँ पे। ओके आराम से, वो गया ब्लॉक। यहाँ से ये गायब करो भाई संभाल के। ये बॉम्ब क्यों है यहाँ पे? ओ नो, ओ नो, बॉम्ब्स का, बॉम्ब का क्या सीन है? काफी सारे एक साथ ब्लास्ट हो जाएगा मुझे लग रहा है। ओ नो गाइस क्या करूँ इस बॉम्ब का, क्या होगा इससे? ओके ओ नो, ओ भाई बच गए, मुझे तो लगा गया मैं। 300 के स्कोर पे पहुंच चुके हैं, एक और बॉम्ब ब्लास्ट कर दिया। ओ नो 335 का स्कोर हो चुका है मेरा ऑलरेडी। 500 बस टच कर लेने दो यार प्लीज, एक बार, एक बार 425 नीचे, कम ऑन 470, 470। अबे या ओ यार जल्दबाजी फिर से कर दी, 485 तक पहुंच गया था मैं भाई, मेरा बेस्ट स्कोर फोर फाइव हंड्रेड तो हो जाएगा फिर। रुको रुको, इस ट्राई में हो जाएगा गाइस पक्का। तुम लोग जाकर बस फटाफट से वीडियो को लाइक करो भाई, इस ट्राई में तो पक्का मेरा 500 हो जाएगा और मैं दरवाजे को ओपन कर लूंगा शायद, पता नहीं। ओ नो आराम से, ओके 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 प्यार से बिल्कुल। ओ नो अटक गया ये हेक्सागन, वो नीचे की तरफ लुढ़क रहा है यार, रुको wait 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 wait. Okay bombs का क्या सीन है? अच्छा हाँ ब्लास्ट होता है ये पूरा एक ही साथ। ओके नहीं, ओ बचे पड़े हैं भाई अभी तक। एक काम करता हूँ इसको थोड़ा इधर सरका लेता हूँ। हाँ अब इस बॉम्ब को ब्लास्ट कर देता हूँ मैं। अबे यार भाई ये तो बहुत ही मुश्किल है, मैं तो हल्के में ले रहा था इसे गाइस, अभी लगता है दिमाग लगाना पड़ेगा भाई, इतनी आसानी से नहीं होने वाला ये। 500 स्कोर करना इतना भी आसान नहीं है, आसान तो है भाई देखो, लेकिन मैं वही है जल्दबाजी कर रहा हूँ, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। ओके ये गायब करो, अब यहाँ पर इसको पहले इधर लेकर आओ, इसीलिए मैंने ये गायब किया। अब नाइस तरीके से ये सब, ये सब, ये स्टार किस मतलब का है पता नहीं, स्टार का क्या मतलब है, ले लो भाई ये भी। अच्छा उससे सीधे 100 मिला क्या इस स्टार से? ओके 335 पे मैं वंस अगेन पहुंच चुका हूँ, और इससे आगे 400, come on come on, 440, 455। Okay guys संभाल के रुक जाओ भाई, रुक जाओ रुक जाओ, 635। और इसी के साथ डोर अनलॉक्ड लिखा आ चुका है, मतलब हमारा डोर अनलॉक हो चुका है गाइस, डोर अनलॉक्ड। चलते हैं फटाफट से अपने दरवाजे की तरफ और देखते हैं क्या क्या मिला है हमें भाई इस वाले दरवाजे के अंदर। लेट्स गो। डोर अनलॉक्ड लिखा आ चुका है, तो ये समय है गाइस डोर के अंदर जाने का। और यस, डोर अनलॉक हो चुका है भाई ऑलरेडी। तो ज़रा चल के देखते हैं और देखते हैं क्या है आखिरकार इस दरवाजे के अंदर। लेट्स गो। ओके आ चुका हूँ मैं, और ये स्टेयर्स का बोर्ड क्यों लगा है? अच्छा हाँ, यहाँ से निकलते ही मेरे घर की सीढ़ियाँ ही तो हैं। देखो गाइस यहाँ पर स्टेयर्स का बोर्ड लगा हुआ है, क्योंकि यहाँ से जस्ट निकलते ही सामने मेरी सीढ़ियाँ पड़ती हैं, इसीलिए। लेकिन एक सेकेंड, ये क्या है? ये स्टोर रूम? ओ नहीं, स्टोर रूम तो नहीं है ये, लेकिन है क्या ये? मेरे घर का सारा हाई वोल्टेज, और भाई ये सब क्या लिखा हुआ है? Danger high voltage machineries. I guess मेरे पूरे के पूरे घर का इलेक्ट्रिकल सिस्टम है गाइस यहाँ पे। ओ तभी लगता है यार ये दरवाज़ा इतनी बुरी तरीके से बंद था। और अब भाई साहब ले भाई, मैं तो यहाँ पर उम्मीद में आया था कि कुछ मिलेगा, गोल्ड, कार, पैसा, बाइक, साइकिल, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है भाई, कुछ भी नहीं है, पोपट हो गया मेरा। अब ये तो पूरे घर का इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जितने भी हैं, पूरा इलेक्ट्रिकल कंपार्टमेंट है यहाँ पे। भाई ये क्या पंखा सा घूम रहा है? नहीं अबे जनरेटर चल रहा है, क्या है ये? समझ में भी तो नहीं आ रहा ये सब। किसी इलेक्ट्रिशियन को बुलाना पड़ेगा गाइज, वो बताएगा मेरे को कि ये सब है क्या एक्चुअली में। ये सब बड़े बड़े कंटेनर्स, ये तो चलो मान लिया इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस का सब कुछ है मामला पानी, लेकिन ये क्या है टैंकर, ये इतने बड़े बड़े टैंक। अबे ये तो ह्यूमन लैब वालों के पास भी ऐसा कुछ सिस्टम नहीं होगा, मेरे पास है। क्या सीन है यार, कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है। ये फायर एग्जिट बने हैं, पता नहीं ओपन कैसे होंगे ये। यहाँ पर ये देखो फायर अलार्म टर्मिनल कैबिनेट, क्या है ये? What is this, what is this? अरे अरे वाह यार, ये तो बढ़िया वाली है कि स्पोर्ट्स बाइक मिल गई। ये किसकी है? चल भी रही है। ये पड़ी हुई क्यों थी वहां पे? पता नहीं यार। ये जगह तो भाई अभी तक जितने भी मैंने डोर्स ओपन किए हैं सबसे कंफ्यूजिंग तो यही जगह लग रही है भाई मुझे। देखो यहाँ पर मैं आया, यहाँ पर स्टेयर्स का बोर्ड भी लगा हुआ है क्योंकि जस्ट बाहर निकलते ही अपने घर की सीढ़ियाँ हैं, बट अंदर आते ही व्हाट इज दिस, क्या है ये सब कुछ आजू बाजू?
मेरे नहीं पल्ले पड़ रहा भाई, ये सब है क्या? इतनी सारी मशीनरी, इतने सारे पाइप्स, ये बड़े बड़े ड्रम्स, ये कंटेनर्स, ये इतने सारे बोर्ड, इतने सारे कैबिनेट, ये इतनी बड़ी मशीनरी, क्या है ये सब? यहाँ की बिजली कैसे नाच रही है? यहाँ की लाइट को क्या हो गया है? क्या ये what the hell is this? और एक यहाँ पर भी स्टेयर्स का बोर्ड लगा है, ये भी अपने घर के सीढ़ियों की तरफ जाता है। नहीं, ऐसी है बोर्ड, ये भी ऐसी दरवाज़ा है। क्या है, कोई मेरे को एक्सप्लेन करेगा? रुको, अब मशीन गन में तो गोलियां ही नहीं है, कोई बात नहीं, पिस्टल में है। यहाँ पर एक टैंकर पे शूट करके देख सकते हैं। अरे भूल गया यार मैं तो, ये तो मेरे घर के अंदर का इलाका है, यहाँ तो वेपन्स निकाल ही नहीं सकता, घर के अंदर ही तो है ये सब कुछ। ठीक ही है, ठीक है, बाइक मिल गई फ्री की, पता नहीं कैसी बाइक होगी, ठीक ही लग रही है। ओ, ओ व्हीली तो तगड़ा है। ओए मैं भूल गया था यार, ये एक स्पोर्ट्स बाइक है, व्हीली वगैरह तो बढ़िया होगा इसमें। लेकर चलूँ क्या यार बाहर, समझ में ही नहीं आ रहा। चले क्या, क्या बोलते हो तुम लोग, या फिर इसकी टेस्टिंग नेक्स्ट टाइम करें? आई गेस गाइस इसकी टेस्टिंग हम लोग नेक्स्ट टाइम करेंगे। ऐसे ही बाहर चलते हैं। चलो वैसे भी मैं बहुत बुरी तरीके से थक चुका हूँ, निकलते हैं बाहर। प्रॉपर लाइटिंग भी नहीं है यहाँ पर। चलो ओके, बाहर आ चुके हैं। और देखो अंदर स्टेयर्स का जो बोर्ड लगा था वो इसलिए लगा था देखो, क्योंकि निकलते ही यहाँ से जस्ट सामने ही सीढ़ियाँ हैं। हाँ इसीलिए ही लगा होगा। फिलहाल तो ये लास्ट, लास्ट नहीं, सिक्स्थ सीक्रेट डोर तुम्हें कैसा लगा गाइस कमेंट में बताओ। भाई मैंने कुछ ज़्यादा ही उम्मीदें लगा रखी थी, गोल्ड, पैसा, बेड रूम, पूरा एक अलग ही सीक्रेट बेस, ऐसा कुछ नहीं निकला। ये तो पूरे घर का इलेक्ट्रिकल सिस्टम था यहाँ पे। बट साथ ही साथ एक स्पोर्ट्स बाइक भी मिली है जो कि बढ़िया लग रही है। नेक्स्ट टाइम टेस्टिंग करेंगे उसकी। फिलहाल वीडियो पसंद आएगा इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। इंस्टाग्राम एंड एक्स पर अभी तक फॉलो नहीं किया है तो फॉलो करो। हाँ भले ही इस दरवाजे को अंदर कुछ खास मिला नहीं उस बाइक को छोड़ के, बट दरवाजे को ओपन करने में जो मज़ा आया है वो बहुत ही तगड़ा था भाई। वो जो गेम सॉल्व किया है मज़ा ही आ गया मशीन गन चलाने में, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ट्राई करने में। फिर मशीन गन लेने के लिए जो मैंने आ, निशाने लगाए थे भाई वहाँ पर शूटिंग रेंज में, उसमें भी मज़ा आया। तो मज़ा तो आया भाई। फिलहाल वीडियो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अभी तक तुम लोगों ने सारे दरवाजों के अंदर नहीं देखा है कि भाई हर एक डोर के अंदर क्या है, तो तुम लोग यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हो गाइज। यहाँ तुम लोगों को पता चल जाएगा क्लिक करने के बाद कि आखिरकार हर दरवाजे के पीछे है क्या। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। Good bye.